जहीं मेरे D-EAR साथी, मैं आपका साथी विकास और आज हम देखने वाले हैं D-Pharma Second Year का Chapter No.4 इसमें हम देखने वाले Anti-Deprescent Drugs इसके पहले हम Chapter No.4 में बहुत सारे चीज कवर कर चुके थे आपको दिखा देते हैं ठीक है क्या क्या चीज हम कवर कर चुके थे उसको दिखा देते हैं Chapter No.4 में देखा जाए ठीक है तो हम General Anesthetic, Hypnotist, Insidative, Anti-Consulant, Anti-Anjiety, Anti-Deprescent पे हम पहुँच चुके हैं इसके पहले यदि आप यह सब वीडियो नहीं देखें प्लीज आप स्टार्टिंग से देखिएगा ठीक है तो आपके लिए बहुत ही beneficial होगा ठीक तो चलिए हमीं स्टार्ट करेंगे आज ठीक है यानि आज हमीं स्टार्ट करने वाले हैं Anti-Deprescent Agent के बारे में ठीक है तो हमने बता दिया कि हमें स्लेवस में क्या क्या चीज पढ़ना है Anti-Deprescent में सबसे पहले इसकी definition देखने पड़ेगी उसके बार इसका classification उसके बार इसका pharmacological action उसके बाद हमें देखना पड़ेगा डोज उसके बाद इंडिकेशन उसके बाद आपको देखना पड़ेगा Contra-Indication के बारे मापको देखना पड़ेगा एजी तरीके से ठीक तो इतना चीज देखने के बाद आपका क्या हो जागा जो anti-depressant drugs है फार्मकोलोजी में आपका क्या हो जाएगा यह portion इंडिय हो जाएगी जो निस्ट वीडियो आएगा इसके बाद वाला anti-psychotic उसको देखेंगे ठीक तो चलिए अब depression क्या होता जैसे मालेते आप depression कब होंगी जब आपका नंबर ब्लेक लिष्ट में पढ़ जाएगा तो मालेते आप आप इक्जाम का depression में कोई नहीं जाता तुम कोई भी एक्जाम देख लो डिप्रेशन में क्या होता ऐसी दवा जो depression के अगैंस पर्योग की जाती है उसी को को एंटी डिप्रेशन बोलते हैं लिखा क्या होगा दो ड्रक्स वीच आर यूज्टू ट्रीट्मेंट अब डिप्रेशन मतलब ऐसी दवा जो depression को treatment करने के लिए पर्योग की जाती है उसी को हम क्या बोलते हैं एंटी डिप्रेशन ड्रक्स बोला जाता है इधना हो गया इनके भारे में फिन तुम्हारे पास लिख देखते हैं डिपरेशन इस द वन आफ दर डिपरेशन इस द आफ दर फालोविंग टू टाइप मतलब डिपरेशन देख रहा टू टाइप होता सबसे पहले लिख रहा का तुम्हारे पास हो गया डिप्रेशन होता दो तरह का डिपरेशन होता और युणि पोलर डिपरेशन क्या होता इस तरह में तुम्हारे पास क्या होता है in this type of depression and mood swimming are always in the same direction मतलब क्या होता यह कहीं डाइरेक्शन में होता तो उसे हम क्या बोलते है unipolar direction बोलते हैं unipolar डिप्रेशन बोला जाता है मतलब simple समाले तो आपको depression होगा या mood शिंगा ती और mood खराब होगा है ये कही direction में होता है एक ही direction में होता तो उसे हम क्या बोलते है mono direction mono या तुम सी क्या बोल सकते हो unipolar depression बोला जाता थीक कभी कभी इससे मूनों के नाम से भी जाना जाता इसे डाई या बाइ के नाम से भी जाना जाता है अब बाई पोलर डिप्रेशन क्या होता in this type of depression altered with the mania मतलब क्या होता है किसी मैनिया के द्वारा क्या कर जाती आपका दिमाग depression में चला जाता है अल्टर हो जाता को माझड ही क्या हो जाए गाल्टर हो जाएगा तूस कंडिशन में दी ढी महिनियाज यह एकन्ट और अपोजिट आयक को खो देंगे तो उसी को क्या बोलते है का bipolar depression मतलब दो direction में जाता है ठीक है इसमें दो direction में आपका mood altered हो जाता तो उसे हम क्या बोलते है bipolar ठीक bipolar depression भोला जाता है ठीक तो इनके डिफनेशन यह नहीं लिखेंगे होता selective serotonin reuptake inhibitor प्लीज आप no down full name कर लिजेगा इसे हम बोलते हैं कि देखते हैं आपको लिख के दिखा देते हैं ठीक आप कहीं कि यह मारे तो फुल नेम पूल दिया जाए तो आप क्या करें ठीक है तो ऐसे छोटी-छोटी इसका फुल नेम क्या होता यह से तुम्हारे पास क्या हो जाता है selective होता क्या होता आपके सामने selective दूसरे यह से क्या हो जाता है एक serotonin होता क्या होता है serotonin होता ठीक है यहां से क्या हो जाएगा serotonin R से क्या हो जाएगा reuptake होता ठीक है यहां से क्या हो तो पहले आप सुनते चलिए नाम के वल, yes, yes, ri होता, इसे हम क्या बोलते हैं, selective serotonin re-uptake inhibitor, इसमें ये दवा का नाम होता, tca मतलब क्या होता, tricyclic antidepressant agent, मतलब ये दवा depression, या आपका mood, कोई mental problem होते, उसके लिए treat में इस category की दवा पर्यूग की जाती है लेस्ट में लिखा a typical antidepressant मतलब जो a typical antidepressant होता वो drug से यहां दिया गया यम ए ओ यम से क्या होता monoamine, monoamine oxidase inhibitor होता है इसमें monoamine oxidase और inhibitor यहां से दिया गया inhibitor दे रखा यहां से इसमें category की दवा यह होती है तो यह हो जाएगा, अब TCA दुबारा बोल दे रहा है tricyclic antidepressant, tricyclic antidepressant होता है यानि इसमें example देखा जाता है, फ्लू एक्जेक्टीन आता है फ्लू एक्जेक्टीन आता है इसका example हो जाएगा फ्लू वेजामीन आता है इसका example यहां हो जाएगा नेश्ट में देख लेते हैं, TCA में इसका example क्या हो जाता है डॉक्जीपीन आता है, दूसरा देखा जाए तो लिखा दोती पीन हो जाता है और नेश्ट में देखा जाता है, फ्लूमी प्रामीन आता है इसका example हो जाएगा यहां से यहां पर लिखा यह टीपिकल, एंटी डिप्रेसंट में क्या हो जाएगा ट्राजा, चलिए ट्राजो, दॉन आ जाता है मिस्टाज ज्टाजपीन आ जाता है इसका example हो जाएगा और क्या हो गएगा बीप्रोप्रापी ओम यहाँ पर एक्जामपल हो जाएगा इसके बारे में यहाँ में ए ओ ठीक है यहाँ में ए ओ जिसे हम क्या बोलते हैं मियानिक उसे बोले हैं ता मोनो इमीन आक्सिडेज और इनिबीटर दे रखा इसका एक्जामपल यदि देखा जाए तो आपके सामने यहाँ पर क्या दे रखा है लिए रखा है फेनाईली जीन आ जाता है और ट्रागर ट्राइनीला इस ट्राइना साइपलो ठीक साइप्रो मीन आ जाता है इसमें क्या आ जाता है आईसो कारवा ठीक कारवो जाइड आ जाता है इसका एक्जामपल इसके में आप प्लीज इतना बड़ा बड़ा एक्जामपल यदि नहीं आद पाते हैं तो किसी तरह से ट्रीक लगा के आप क्या करिए ठीक है एक और दो दो एक्जामपल याद रखिए एक्जाम के पॉइंट अब उसे ठीक है रिमाले तो आपको यहां प मतलब क्या होता वो दवा किस पोजीशन पर जाके बाइंड करेगी और अपने एक्जान को परफार्म करेगी ठीक इसमें दे रखा है टीसी यह जो तुम्हारे पास होती है टीसी यह यहां पर ट्राइसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट दे रखा इस सी यानिस मतलब सेंटर नर्वस सिस्टम पर कैसे जाके इफेक्ट करती है यह क्या होता डीफर इन नार्वल इंडिविड्यूल इन दे डिप्रेस्ट है यह क्या हो जाती है उससे डिप्रेस कर देती है और इंडियूज को क्या कर देती है ठीक है लिखा है एपी कूलर ठीक है और क्लेस्पी और फि सब्सक्राइब मुं क्या हो जाका सूखा सूखा या कोई आप कोई बहुत ज्यादा क्या कर देते हैं आप सौक हो जाते हैं तो आपको वलर वीजन दिखाए देगा कानष्टीप्यूसन मतलब क्या आता है इस कंडिशन में तुम्हारे पास क्या होगी पेट में कब जबन जाएगा जो भी फूर का डाइजेशन प्रापर होना चाहिए आप डिप्रेस हो रहे है तो आपका फूर का डाइजेशन प्रापर नहीं होगा तो इसमें भी आपको दि anti-depressant में जो भी आप ड्रक्स ले रहे हैं तो आपके सरीर के लिए क्लिए क्या होता है खतरनाक चीज़े हो सकती है ट्रैकी कारडिया भी क्या कर सकती है इतने सीज़े क्या हो गया इतना एक्षान दे रखा इसके फार्मकोलोजिकल एक्षान के बारे में मतलब इन इन चीजों अपर ग क्या सकती हो सकती है नेश्ड में लेक लिया जाए ठीक है नेश्ड में तुम्हारे पास क्या दे रहकूर दो android के बारे में दोज में यहां पर देखें दोज आपको दवा लिखनी है दवा का यह एमजी लिखनी आपको एक्जेक्ट यह नहीं याद रहेगा तो कोई टेंसा नहीं रहेगा हैं ठीक पहला एक्जामपल आपके सामने यहां से दे रहा किसका लिख रहा एमी प्रामीन एमी प्रामीन जो 25 यह यां जिक यहां चला सकते हैं तो इतनी चीजे हो गए इनके बारे में ठीक तो ये हो गया इनके बारे में अब अब हम देख लेते हैं इंडिकेशन मतलब कहां परियोग किया जा सकता है मतलब यह जो एंटी डिप्रेशन ड्रक्स है यह कहां कहां परियोग कर सकते हैं सबसे पहले एंडोजेनिक डिप्रेशन मतलब आपको डिप्रेशन हुआ तो सब यूज कर सकते हैं एंजाइटी डिसार हो ते मतलब के नर्व wraz में कोई आपको क्या दिक्कते रहती तो उसके कणरेशन में भी सही कर आब यह नियूच वह प्रीट केंने के लिए यूज कर सकते हैं प्रीमेस्टेश्टे ही किलेशन मतलब क्या होता hyumोरी किलेशन के अफ़्लप बादिया सबादा करा वाका ठीक है उसके addition में भी क्या होगा एंटिडिप्रेसेंट का drugs यूज कर सकते हैं smoking suggestion इमानले लंबे समय तक क्या कर सकते हैं smoking कर रहे हैं उसे लट को हटाने के लिए हम antidepressant का drugs परियोग कर सकते हैं migraine का भी क्या कर सकते हैं किसी person को migraine हुआ है उस condition में भी परियोग कर सकते हैं आप इजली ठीक है और लिखा है protetis, protetis में भी आप क्या कर सकते हैं परियोग कर सकते हैं तो इतने चीज़े क्या होगा यहां से example के दोर पे होगा मतलब इन इन condition में आप antidepressant drugs का परियोग कर सकते हैं ठीक नेस्ट लिखा है तुम्हारे पास क्या होगा contraindication निसेद यहां पर तो आपको परियोग करना ही नहीं है कोई person ज़्यादा hyper sensitive है किसी drugs के परती तो उसे antidepressant नहीं देंगे मतलबे से depression में तो दूसरी category के दवा उससे हम treat करेंगे प्रेगनेंसी में तो आप antidepressant देंगे नहीं lactation period में तो आपको देना ही देना नहीं है glycoma glycoma एक eye disease होती है उस condition में भी आपको नहीं देना है अस्थमा मालते कोई यह अस्थमा का पेसेंट है सांस लेने में पराबलम है मालते antidepressant दे दिए दवा और मर मर आ जाएगा दिक्कत हो जाएगी तो उस condition में भी आप नहीं दे सकते हैं liver या तता kidney disease में मतलब किसी person को liver problem है या kidney problem है उस condition में भी आप easily नहीं दे सकते हैं ठीक है यह सब जारी सारी चीज़ जितनी होती सब condition देखते हैं अक्टर उसी के recording हो अपना ड्रक्स का प्रिस्क्राइब करते हैं और उनका treatment करते हैं ठीक है तो इतनी चीज़े हो गए आपके पास ड्रक्स के बारे में ठीक चलिए आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगी नेस्ट वीडियो में नेस्ट आपिक के साब तब तक के लिए बा आपिक ये